आज वर्तमान में अवसाथ चिंता या एंजाइटी की वज़े से सभी तरस्ते हैं और परेशान हैं लेकिन योग में एक ऐसा मार्ग है जिससे हम अपने मनोग विकारव को प्रांट करते हुए परक अंद का अंभौ कर सकते हैं और इसके लिए हमें कहीं भी नहीं जाना है और नहीं हमें अपनी कोई रस्त समझित जिन्मेदानियों का चाट करना है मात्र प्रात्याताल ब्रम मुहुरत में ज़्यक्तर कुछ योगी की सरल प्रियाएं हैं जिससे कुछ ही दिनों में हमें बहुत नाम मिलता है और हम दुख महराज से चिंटा से उबर कर एक परम सांतिकान भौ करते हैं और हम चाहें किसी धर्म या पंत्र आधी को मानने वाले हों लेकिन जोग सबके लिए सुलब है और सभी के लिए समान हैं यहां पर अब जादे इसको नंबा ना करते हुए कि मूल बात में आ जाएं कि हम अपने अवसार या इडिक्रेशन को कम करनी के लिए क्या करने इसके लिए सरुपफम जातर इस्तान करके कहीं सुख्ज एकांतिस्तान पर रहे हैं और कुछ कपाल भाती की क्रियाएं करने करने के लिए दोनों नतुनों से सांस ले और इतना इसको घीमा छोड़ें कि स्वेंग को भी पता ना लेगे कि हमारी सांस अंदर आ रही है और बाहर जा रही है कर पश्चाथ पचास साथ बार जब हम अनलों बिलों कर लेते हैं और अनलों बिलों को कपाल भाती भी कहने या अनलों बिलों कहने दोनों एकी हैं फिर भस्क्रिका करें भस्क्रिका में तेज गती से अंदर को सांस लें और इस तरीके सिल्ट होएं एक जहरा लंबा सांस लेए अपने की कर्शान की कान बहुत रहें और देखें इस किल्या में हमारे सरीर में कहां पर हल चल भी और कौन सा अबस्तान हमारा सांस है फिर पुना इस तर किल्या को दोराएं क्यारा लंबा सांस लेए अपने करका पुना देखें कौन से इस ताइम पर हमारा सांस लेए फिर पुना देखें तक पश्चा अब हम अपने और साथ यह मस्तिस्क मैसान की दिए घ्रामरी करेंगे घ्रामरी में करी रूप हैं लेकिन सबसे सब्सक्राइब नाख के दूनों नखनों को ओम्तार की मुद्रा बना ले ओम्तार और इस तरीके से गहरा लंबा सांस लेंगे सांस इतना जहन लेंगे कि हमारे पेट में बाहर आना चाहिए सांस गहरा लेंग करने का मतलब है कि जब हम द्रामरी करेंगे तो स्वास को बहुत धीरे धीरे लेकर अपने खेपनों को भरते हुए पेट तक भरना और गुदादवान को सिकोर कर उपर को खिकेंगे जिससे हमारा मूल बंद भी लगेगा और अपान और प्राहन वाई दोनों आपस नहीं जब इनमें मिलेंगे तो हमें परम सांसी का मभव भी होगा और फिर यह प्रिकेडिया एक ऐसी प्रिकेडिया है जिसका आनंत स्वें को मिलता है हम दूसरे को नहीं बता सकते हैं कि हमें क्या अनुभव हो रहे हैं लेकिन अनुभव वावस्य होगे और मन में एक परम सांसी का अनुभव भी होगा जब हम द्रामरी करेंगे तो अपना ध्यान बंदनेत्रों की द्वारा हम यहां पर sat सांसाइक कर दन करेंगे कि यहां से हम कोई सीधी रेखा करें और जहां पर यह मिलेगी तो यहां पर ऐसे क्रॉस में और ऐसे इस जगे में लगबग हम ध्यान करेंगे जहां पर हमारा सहस्तार का है और उसी सहस्तार का हम ध्यान करेंगे गैरा संबा सांच लेते हुए भावरेका गुष्ज़र मन को अंतहा प्षीतन मन को विचार भी दिंगे मैं परम सांता आत्मा हूँ मेरा सरीर का एक एक कंग अपना कारी कर रहा है मुझे एक परम चैतन सांती एक दान हो रही है फिर एक गहरा लंबा सांत इस तरीके से कम से कम दस से पंद्रा बार इस प्रिक्रिया को करें और देखेंगे आपको एक परम सांती का अनुबा होगा यदि किसी को कुछ विशेष पूचनी की जिग्यासा जारवत हो तो मुझे मेरे संपर्त सूंतर नाइज की मुझे में दजाओ से पूमक ट्यास selbst करें रहे हो कि मुझे मुझे मुझ